नमस्कार दोस्तों, आज की इस video me हम बात करने वाले हैं पैरों से आने वाली बदबू के बारे में। दोस्तों, पैरों से बदबू आने की स्थिति को मेडिकल शब्दों में bromodosis कहा जाता है और ज़्यादातर लोग पैरों से बदबू आने को एक आम समस्या मानते हैं और इसीलिए इस स्थिति का इलाज नहीं करवाते हैं। लोग यही मानते हैं कि बदबू जो है वो जूतों के अंदर ही रहती है और किसी को उनकी बदबू के बारे में पता नहीं लग पाता है। पैरों में बदबू होना अधिक पसीना आने के कारण होने वाली एक आम समस्या है। bromodosis किसी को भी हो सकती है, जिनमें कि पुरुष, महिलाएं, एथलीट, वयस्क और बूढ़े लोग और यहाँ तक कि बच्चे भी शामिल है। पैरों से अत्यधिक बदबू आना ही इस समस्या का सबसे मुख्य लक्षण होता है और इस स्थिति का आमतौर पर अपने आप पता लग जाता है और इसका परीक्षण करने के लिए किसी विशेष प्रकार के टेस्ट की आवश्यकता नहीं पड़ती है। कुछ सामान्य बातों का ध्यान रखकर पैरों में बदबू पैदा होने की रोकथाम की जा सकती है, जैसे कि पैरों की अच्छे से सफाई करना, पैरों की उंगलियों के नाखून समय पर काटना और नियमित रूप से जुराबों को बदलना वगैरह। पैरों में मौजूद बैक्टीरिया की संख्या में कमी करके bromodosis की समस्या को कंट्रोल किया जा सकता है, जैसे कि रोज़ाना पैरों को धोना और समय-समय पर अपने जूतों को बदलते रहना। यदि पैरों में बदबू होने का कारण इन्फेक्शन है तो यह एक दर्दनाक स्थिति बन सकती है और इसका इलाज करने के लिए आपको एंटीबायोटिक या फिर एंटी फंगल दवाओं की आवश्यकता भी पड़ सकती है। दोस्तों, बात की जाए कि bromodosis क्या होता है तो bromodosis को सामान्य भाषा में पैरों से बदबू आना कहा जाता है। मनुष्यों के पैरों में उनके शरीर के किसी भी हिस्से से अधिक पसीने की ग्रंथियां होती है। यदि कोई व्यक्ति जुराबे और जूते पहने हुए हैं तो अधिक मात्रा में निकला हुआ पसीना हवा ना लगने के कारण सूखा या फिर बाष्प नहीं बन पाता है और इसके परिणाम स्वरूप bromodosis हो जाता है और पैरों से बदबू आने लगती है। बात की जाए कि पैरों की बदबू के लक्षण क्या होते हैं तो पैरों से बदबू आना अपने आप में एक लक्षण होता है और हालांकि इसके साथ अन्य लक्षण भी देखे जा सकते हैं, जैसे कि पैरों में जितना अधिक पसीना आता है जुराबे उतना ही अधिक पसीना सोख लेती है, जिसके कारण जुराबे गीली हो जाती है। पैर की त्वचा में किसी प्रकार का कट या छाला भी पड़ सकता है जिसमें कि इन्फेक्शन हो सकता है और यदि इन्फेक्शन के कारण पैर में बदबू हुई है तो पैर में दर्द भी महसूस हो सकता है। और बात की जाए कि डॉक्टर को कब दिखाना चाहिए तो कभी-कभी व्यक्ति द्वारा पूरा प्रयास करने के बावजूद भी वे अपने पैरों से आने वाली तीव्र बदबू से छुटकारा नहीं पा पाते और ऐसे मामलों में उन्हें डॉक्टर के पास जाकर bromodosis के लिए उचित इलाज करवा लेना चाहिए। हालांकि यदि किसी घरेलू उपचार से बदबू खत्म ना हो पाए और आप इस बात से चिंतित हैं कि आपके पैरों से इतना पसीना क्यों आ रहा है तो आपको अपने डॉक्टर से इस बारे में बात कर लेनी चाहिए। इसके अलावा यदि अधिक पसीना आने से आपका सामान्य जीवन भी प्रभावित हो रहा है तो इस बारे में भी डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए। यदि ज़रूरी हो तो डॉक्टर शक्तिशाली एंटीपर्सपिरेंट्स जो दवाएं होती है, जो कि पसीने को कम करने वाली दवा होती है, वो दे सकते हैं या फिर अधिक पसीना आने का इलाज करने के लिए कुछ अन्य दवाएं भी दे सकते हैं। यदि किसी प्रकार के इन्फेक्शन के कारण बदबू हो रही है तो ऐसे में पहले, आ, इन्फेक्शन का इलाज किया जाता है। मेडिकल स्टोर पर कुछ प्रकार की एंटी माइक्रोबियल साबुन और एंटी फंगल प्रोडक्ट्स भी उपलब्ध हैं जो कि डॉक्टर की पर्ची के बिना मिल जाते हैं और इनकी मदद से भी पसीने और बैक्टीरिया वगैरह से छुटकारा पाया जा सकता है। हालांकि अगर ये काम ना कर पाए तो डॉक्टर से बात कर लेनी चाहिए।
और अब हम दोस्तों जानेंगे कि पैरों से बदबू क्यों आती है। तो दोस्तों मुख्य रूप से अधिक पसीना आने की वजह से पैरों में बदबू हो जाती है और बैक्टीरिया और नमी इसका मुख्य कारण हो सकते हैं। पैरों में पसीना छोड़ने वाली ग्रंथियां होती है और पसीने से होने वाली नमी के कारण पैरों में बैक्टीरिया पैदा हो जाते हैं। हालांकि पसीने में किसी प्रकार की बदबू नहीं होती है। पसीने से होने वाली नमी में बैक्टीरिया पैदा हो जाता है और ये बैक्टीरिया पसीने में प्रतिक्रिया करके एक विशेष प्रकार की गैस छोड़ते हैं, जिससे कि बदबू पैदा हो जाती है। अपशिष्ट पदार्थों को हटाने के दौरान बैक्टीरिया अवशोषित होकर डेड स्किन सेल्स और त्वचा में मौजूद तेलों में मिल जाते हैं, जिसके कारण से भी पैरों में बदबू पैदा होने लग जाती है। bromodosis का सबसे मुख्य कारण होता है पैरों में बहुत अधिक पसीना आना, और ऐसा इसीलिए होता है क्योंकि पैर जूते के अंदर दबाव में रहता है और जुराब से रगड़ खाता रहता है और जिससे कि पैरों में गर्मी पैदा होती है और अधिक पसीना आने लग जाता है। और ऐसा आमतौर पर शुष्क और गर्म मौसम में ही होता है। कुछ पसीना जुराबों के द्वारा भी सोख लिया जाता है और जैसा कि जुराबें जूते के अंदर होती है और इसीलिए यह पसीना सूख नहीं पाता है और इस स्थिति के परिणाम स्वरूप भी जुराबों और पैरों में बदबू पैदा हो जाती है। बात की जाए कि पैरों में बदबू होने का खतरा कब बढ़ता है, तो दोस्तों अत्यधिक तनाव और हाइपर हाइड्रोसिस नामक एक रोग के कारण भी किसी व्यक्ति को अत्यधिक पसीना आने लग जाता है। और इस दौरान पसीना खास तौर पर पैरों में ही अधिक आता है क्योंकि पैर जुराबों के अंदर होते हैं और परिणाम स्वरूप bromodosis रोग हो जाता है। रिंगवर्म इन्फेक्शन एक प्रकार का फंगल इन्फेक्शन होता है जो कि आमतौर पर पैरों की उंगलियों के बीच में विकसित होता है और ये इन्फेक्शन आमतौर पर किशोरों और गर्भवती महिलाओं में हार्मोन में बदलाव होने के कारण अधिक देखा जाता है। अल्सर और अन्य बैक्टीरियल इन्फेक्शन जो कि आमतौर पर डायबिटीज़ से ग्रस्त लोगों में अधिक देखे जाते हैं। और स्वच्छता से संबंधित भी कुछ समस्याएं हैं जिनके कारण पैरों में पसीना जमा होने लग जाता है, जैसे कि रोज़ाना जुराबे ना बदलना, स्पोर्ट्स जूतों को नियमित रूप से ना धोना, रोज़ाना घर पर आने के बाद अपने पैरों को ना धोना, नायलॉन की जुराबें पहनना जो कि पसीना बिल्कुल नहीं सोख पाती है, या फिर प्लास्टिक परत वाले जूते पहनना जिसमें कि जूते पूरी तरह से बंद रहते हैं। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि पैरों से जो ये बदबू आती है इसकी रोकथाम कैसे करें। तो स्वच्छता से संबंधित कुछ उपाय हैं जिनकी मदद से आप पैरों की बदबू पैदा होने से रोकथाम की जा सकती है। तो पैरों को स्वस्थ स्वच्छ रखने के लिए कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है, जैसे कि अपने पैरों को रोज़ाना साबुन और ब्रश से धोना चाहिए और फिर उन्हें अच्छे से सुखा लेना चाहिए। ख़ास तौर पर उंगलियों के बीच का जो हिस्सा होता है उसको साफ़ रखना सबसे ज़रूरी होता है। पैरों की उंगलियों के नाखूनों को काटकर छोटा और साफ़ रखना चाहिए। पैरों के तलवों की नियमित रूप से जांच करते रहना चाहिए। यदि तलवों के नीचे की त्वचा सख्त हो गई है या फिर उनमें डेड स्किन सेल्स बढ़ गए हैं तो फुट फाइल यानी कि पैरों के लिए एक विशेष उपकरण होता है, उसकी मदद से उन्हें निकाल देना चाहिए। नमी के मौसम में सख्त त्वचा में गीलापन जमा हो जाता है जिसके कारण बैक्टीरिया पैदा होने लग जाते हैं। बात की जाए कि जूते और जुराबों से संबंधित आपको कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, तो रोज़ाना कम से कम एक बार अपनी जुराबें बदलें, अधिक टाइट फिटिंग वाले जूते ना पहनें, रोज़ाना जूतों की एक ही जोड़ी ना पहने, उन्हें एक दिन पहनकर अगले 24 घंटे के लिए सूखने के लिए छोड़ देना चाहिए ताकि उनके अंदर की नमी खत्म हो जाए।
इतना ही नहीं, सूखने के दौरान जूतों के सॉल निकाल देने से वे और भी अच्छे से सूखते हैं। गर्मियों के समय में जूतों की जगह सैंडल पहने और घर पर शाम के दौरान नंगे पैर रहें। हालांकि नंगे पैर रहने के दौरान ध्यान से रहें और पैरों को चोट वगैरह लगने से बचा कर रखें। यदि आपको डायबिटीज़ है तो नंगे पैर ना रहें, क्योंकि इस रोग में पैर पर लगी चोट इतनी आसानी से ठीक नहीं हो पाती है। ऐसी जुराबें पहने जो अधिक पसीना सोख सके, जैसे कि प्राकृतिक रेशों से बनी मोटी जुराबें या फिर ऐसी जुराबें जो कि विशेष रूप से पसीना सोखने के लिए बनाई होती है, जैसे कि खेल कूद में इस्तेमाल की जाने वाली जुराबें। चमड़े या कैनवास से बने जूते या फिर जालीदार जूते पहने। जितना हो सके प्लास्टिक और रबर वगैरह से बने जूते ना पहने। और अब हम दोस्तों जानेंगे कि पैरों की ये जो बदबू आती है इसका निदान कैसे किया जाता है। तो पैरों में बदबू जैसी समस्याओं के बारे में मरीज़ आमतौर पर अपने आप ही पता लगा लेते हैं। यदि सामान्य घरेलू उपायों से इसका समाधान ना हो पाए तो डॉक्टर पैरों की जांच करते हैं और उनमें इन्फेक्शन, छाले या किसी प्रकार का घाव वगैरह का पता लगाते हैं। और बात की जाए कि पैरों की बदबू का इलाज कैसे किया जाता है, तो पैरों की बदबू के इलाज के लिए घरेलू और मेडिकल उपचार किए जा सकते हैं। अगर बात की जाए कुछ घरेलू तरीकों की, तो पैरों की दुर्गंध को हटाने के लिए आप अपने पैरों को माउथ वॉश में भिगो सकते हैं। खूब मात्रा में पानी पीना भी शरीर की दुर्गंध को कम करने का एक अच्छा तरीका होता है। एक बर्तन में हल्का गर्म पानी डालें और उसमें थोड़ा ओटमील डाल लें और जब पानी सफ़ेद रंग का हो जाए तो ओटमील को निचोड़ कर निकाल लें और इस पानी में अपने पैरों को 10 मिनट तक भिगो कर रखें और फिर कपड़े के साथ हल्के हल्के पोंछ कर सुखा लें। दो बड़े चम्मच एप्सम सॉल्ट को लगभग डेढ़ लीटर गर्म पानी में मिलाएं और उससे अपने पैरों को धोएं। यह घोल पैरों को शुष्क रखने में भी मदद करता है। गर्मियों में आगे से खुले सैंडल पहनने और घर में नंगे पाँव रहने से भी पैरों में आने वाले पसीनों को काफ़ी हद तक कम किया जा सकता है। प्लास्टिक या रबर के जूतों की जगह चमड़े या कैनवास वगैरह के जूते पहने ताकि पैरों तक हवा पहुंच सके। एक ही जोड़ी को लगातार दो दिन से अधिक समय तक नहीं पहनना चाहिए क्योंकि उनके अंदर पसीने की नमी को सुखाना ज़रूरी होता है। जूतों को जल्दी और अच्छे से सुखाने के लिए उनकी सॉल को निकाल देना चाहिए। लगातार सात दिनों तक रोज़ाना आधे घंटे के लिए स्ट्रॉन्ग ब्लैक टी में भिगो कर रखें। काली चाय में मौजूद टैनिन एसिड बैक्टीरिया को नष्ट कर देता है और पसीने के छिद्रों को बंद कर देता है, जिससे कि पैर लंबे समय तक सूखे रहते हैं। नहाने के बाद पैरों की उंगलियों को सुखा लें और फिर रुई के टुकड़े के साथ सर्जिकल स्पिरिट को उंगलियों के बीच में लगा लें। सर्जिकल स्पिरिट उंगलियों के बीच की त्वचा को सूखने में मदद करता है। थोड़ा शलगम या मूली का रस लें और उसे अपने पैरों पर रगड़ें। इनमें दुर्गंध को दूर करने वाले प्राकृतिक तत्व पाए जाते हैं जो कि शरीर की दुर्गंध को दूर करने में काफ़ी मदद करते हैं। पैरों की बदबू को दूर करने के लिए स्प्रे और डीओडरेंट का इस्तेमाल भी किया जा सकता है। एक सामान्य अंडर आर्म डीओडरेंट या एंटीपर्सपिरेंट्स भी पैर की बदबू को दूर करने के लिए विशेष प्रोडक्ट की तरह काम करता है, जिस पर लागत भी अपेक्षाकृत कम होती है। कुछ जुराबों में पसीना सुखाने के लिए विशेष वेंटिलेशन पैनल दिए होते हैं और कुछ एंटीबैक्टीरियल जुराबे भी मार्केट में उपलब्ध हैं। एंटीबैक्टीरियल जुराबों में विशेष प्रकार के केमिकल होते हैं जो कि पसीने से पैदा होने वाली बदबू का कारण बनने वाले बैक्टीरिया को पैदा नहीं होने देते हैं।
पसीने को कम करने के लिए पैरों पर टेलकम पाउडर या हल्का हल्का बेकिंग सोडा भी लगाया जा सकता है और इसके अलावा थोड़ा सा पानी लें और उसकी आधी मात्रा के बराबर उसमें सिरका मिला लें और इस घोल को पैरों पर लगाने से भी पैरों की बदबू को दूर किया जा सकता है। अदरक के रस को पैरों पर रगड़ कर भी लंबे समय तक पसीने से छुटकारा पाया जा सकता है और इसके अलावा अदरक का रस त्वचा से विषाक्त पदार्थों को भी हटा देता है। bromodosis कई बार उसी बैक्टीरिया के कारण होती है जो कि मुहासे पैदा करते हैं और इसके लिए 10% बेंजोल पेरोक्साइड दवा का इस्तेमाल किया जा सकता है और इसी प्रकार से पैरों के लिए कुछ विशेष साबुनों का उपयोग भी किया जा सकता है और ये साबुन त्वचा के बैक्टीरिया और अन्य विषाक्त पदार्थों से लड़ने का काम करते हैं। और उसके बाद दोस्तों बात की जाए कुछ दवाओं की, तो जिसमें बात की जाए इंटोफोरोसिस की, तो इस उपचार प्रक्रिया के दौरान पानी के माध्यम से त्वचा में हल्का सा इलेक्ट्रिक करंट छोड़ा जाता है, जिसकी मदद से पैरों में अधिक पसीना आने की स्थिति कम हो जाती है। और बात की जाए बोटॉक्स की, तो कुछ मामलों में बोटुलिनम टॉक्सिन या बोटॉक्स का इंजेक्शन भी दिया जा सकता है और इस दवा को प्लांटर इंजेक्शन नामक एक विशेष उपकरण की मदद से पैरों की त्वचा में डाला जाता है। हालांकि ये इंजेक्शन विशेष रूप से दर्दनाक भी हो सकता है और इस दवा का रिजल्ट आमतौर पर 3 से 4 महीनों तक रह सकता है और व्यक्ति को अन्य इलाज करने की आवश्यकता भी पड़ सकती है। और बात की जाए कि bromodosis से क्या जटिलताएं हो सकती है, इससे क्या समस्याएं हो सकती हैं, तो यदि किसी व्यक्ति को डायबिटीज़ के साथ साथ पैरों में बदबू की समस्या है तो उन्हें अपने पैरों की अच्छे से जांच करवा लेनी चाहिए। ऐसा इसीलिए ज़रूरी है क्योंकि उनके पैरों में छाले हो सकते हैं और हो सकता है कि वे संक्रमित भी हो, तो इन स्थितियों का इलाज एंटीबायोटिक या एंटीफंगल दवाओं से किया जाता है। आमतौर पर bromodosis यानी कि पैरों की बदबू से किसी प्रकार की गंभीर जटिलता पैदा नहीं होती और सामान्य घरेलू उपायों से स्थिति का इलाज किया जा सकता है। तो दोस्तों आज की इस video में बस इतना ही। अगर आपको मेरी ये video और जानकारी अच्छी लगी हो तो video को लाइक और शेयर कर दीजिए और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को क्लिक सब्सक्राइब और बेल आइकन के बटन को ज़रूर क्लिक कर लें ताकि मेरी नई video की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। Thanks for your time.